नमस्कार दोस्तों The Fact Time में आपका स्वागत है हम देखेंगे कि यहां गुरु ग्राम से लाइफ कवरिज दिखा रहे हैं आपको संगत की क्यूं आए हैं वो यहां पे किसलिए आए हैं क्या मकसद है उनका यहां आने के पीछे किसकी शिक्षक पर चलते वे आज वो यहां आए इंसा की पावन प्रेणा पर चलते हुए और यह सफाय अभियान चला जा रहा है वहां पर इसलिए आए हैं गुरु ग्राम को ही क्यों चुना गया इसलिए चुना गया है क्योंकि यहां पर 21 दिनों के लिए हमारे गुरु जी ने चरण टिकाए और प्रिशाशन की मदब च जंगज से मिले तक भी नहीं है उन्होंने प्रवोश दमान करते थे और करते रहेंगे और इसलिए इसलिए उन्होंने गुरु ग्राम को ही सफाय अभियान के लिए चुना है संद गुर्मीर रामरहिम सिंग जी इन्सा की पावन परणा पे चलते हुए 136 मानोता बलाई कारे किये जा रहे हैं जिसमें वैश्यव रती जिसमें वैश्यव में फसी लड़कियों को ना सिर्फ उनका इलाज कराया जाता है बलकि उनको अच्छे परिवापड़े लेके गरों में उनकी शादियां भी करवाई जाती है और एक नहीं मेरे कहल से 128 से 130 लड़कियों की शादी वैश्यव रती फसी लड़कियों की करवाई गई है मैं जैसा कि हम देख रहे हैं चार साड़े चार साल हो गए हैं कि संद्गुनवीत रामरेम सिंग जी इंसा समाज के बीच नहीं है तो जैसे वो पहले सफाइ मापयान करते थे उनकी मौझूदगी में और आज एक उनकी गैर मौझूदगी में जो सफाइ मापयान हो रहा है तो क्या फरक नज़रा रहा है फरक तो हमारे लिए तो कोई फरक नहीं है लेकिन हाँ दुनियादारी के हिसाब से या संगत के लिए भी एक देश रूप में मतलब गुरुजी हमारे साथ नहीं है बाकी वो हर संगत के साथ है हमें कभी लगा नहीं कि गुरुजी हमारे से एक वहनब प्रणvit पलको भी दूर है और पेले से बढ़ कि हमारे कारे कर रहे हैं मत और हम सोच भी नहीं सकते ऐसे करम का रहें कि हम स्बय बिनीस सोच सकते अप कोई पैसा मिलता है यहां आने क्यों कि और क्यों ला кियूं करहें क्यूंकि कि आपनी तरह से पैसे लगा के अपने मानों तबलायके कारे क्यों ना क्यों नहीं करें समाज को हम सफाई अभी अभी अनकी तहत ये परेड़ा देना चाहते हैं कि हम अपने आस पास का जो ऌतवर न है साफ रखेंगे उससे ना तो बाइमारियां दूर होगी और आस पास जो बाइमारिया फैले गी वह भी दूर होगी मैं सरकार से आप क्या अपील करना चाहेंगी सरकार से मैं ये अपील करना चाहती हूँ कि हमारे गुरू संगुर्मीत राम रहीम सिंग जी को बाइज़त बरी किया जाए क्योंकि आज इस समाज को गुरू जी की बहुत जादा जरूरत है मैं देख रहे हैं उनको समाज में बहुत जल्द भेजा जाना चाहिए ताकि ये समाज फिर से हरा भरा और खुश हाल जन्दगी जी सके।